बाई और बहनों पिछले महिने ही मनिपूर ने अपनी स्थापना के पचास वर्ष पूरे किये बीते दशकों में आपने अने सरकारों को देखा है उनका कामकादी भी देखा है और उनके कारणा में भी देखे है दशकों के कौंगे सासद में मनिपूर को असमानता और असंतुलिस विकास ही मिला लेकिन बीते पाँच वर्षों में बीजेपी की डेबल इंजिन के सरकार ने मनिपूर के विकास का पूरी इमामदारी से प्रयास किया है आपने बीजेपी की गुड गवर्णनेंस को भी देखा है और गुड इंटेंशन को भी देखा है बीते पाँच साल में हमने जो मेहनत की उसने आने वाले 25 सानों की एक फोस मजबूत नीव बनाई है मैं विशे इस रुप से यहां के युवा बेते बेतियों से और खास करके फर्स ट्राइम वोटर से कहूंगा जो पहली बार इस बार वोट दानने के लिए जाने वाले उनके मन में कितना उत्सा होगा उमंग होगा वोट देने के लिए जाने का मट्रब यह नहीं है किस रुप पोनिंग भूद पे गए एक बटन दबाया कितना नहीं है जब आप वोटिंग मशीन पे बटन दबाते हैं इसका मटलब आप इस सरकार के सक्रिय भागिदार बन जाते हैं आप सरकार चलाने के एक महत्वपूर्ण दिनने के हिस्सेदार बन जाते हैं और ये सवभागिय जिन नवजमान बेटे बेटियों को पहली बार मिल रहा है मैं सबसे पहले तो उनको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और उनसे आगर करता हूँ कि आपने जीवन के जो महत्वपूर्ण पर होते हैं जब पहली बार आप स्कूल गए होंगे जब पहली बार आप अपने गाउं से कहीं बड़े शहर में बाहर गए होंगे वो चीज़े याद रहती है वैसे ही कि पहली बार भोट डालना पोलिंग स्टेशन पर जाना बूट के अदर जाना बटन दबाना और अंदर से भिज़े ध्वनी निकले एक नयापी स्वास ले करके निकलना ये आउसर कभी जाने मत देला मेरे लवजवान साथियों ये चुनाव मणीपूर के आने वाले 25 साल को निर्भारित करने वाले स्टेबिलिटी और पीस का जो प्रोसेस इन 5 सालों में शुरू हुआ है उसको अब हमें पर्मनेंट बनाना है इसलिए मणीपूर में बीजेपी के नेत्रुत्व में पूर्ण बहुमत के सरकार बननी बहुत आवशक है